ओम गणेशाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम कृष्णाय नमः। आज मार्गशीर्ष महात्म्य का सातवां दिन है। मार्गशीर्ष मास की कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की कृपा सदैव आप और आपके पूरे परिवार पर बनी रहे। कल की कथा सुनने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। ओम कृष्णाय नमः। चलिए अब आपको सुनाते हैं मार्गशीर्ष महात्म्य का सातवां अध्याय। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे भगवान, मनुष्य को जिस जिस पुष्प से जो जो फल मिलता है, समस्त पुष्पों के महात्म्य को कहिए। भगवान कहने लगे कि हे ब्रह्मान, जिस पुष्प से मुझको अत्यंत प्रसन्नता होती है, उन सब पुष्पों का फल मैं तुमसे कहता हूँ। बेला, चमेली, जूही, तेदुआ, भंग, कनेर, कुरंटक, चंपा, ये पुष्पों के भेद हैं, मेरे पूजन में श्रेष्ठ कहे गए हैं। केतकी के पत्र और पुष्प भृंगराज, तुलसी के पत्र और पुष्प मंजरी, ये सब तत्काल मेरी प्रीति को बढ़ाने वाले हैं। जल से उत्पन्न होने वाले रक्त नील श्वेत भेद के कमल मार्गशीर्ष मास में मुझको अत्यंत प्रिय है। हे पुत्र, मुझको वही पुष्प प्रिय हैं जो सुंदर तथा रूप, रस और गंध से युक्त हैं। मुझको बिना गंध के पुष्प भी सिवाय केतकी के सब प्रिय हैं। और उसके अलावा बेलपत्र, शमी पत्र, भंगराज पत्र और आंवला के पत्र, ये सब पत्र पूजन में श्रेष्ठ कहे गए हैं। और विशेष जाति के पुष्पों से पूजन करना विशेष फल के देने वाला होता है। तप, शील और गुणों से युक्त वेद में के पारंगत पात्र ब्राह्मण को दस स्वर्ण, दस तोला सोना दान करने में जो फल मिलता है, वह फल मनुष्य मार्गशीर्ष पुष्प दान से पाता है। तथा जो एक द्रोण पुष्प को मेरे लिए देता है, उसको दस दस स्वर्ण, दस तोले सोने से भी अधिक फल प्राप्त होता है। अब गुणों का भेद सुनिए। हजार द्रोण पुष्पों से रविंद्र का पुष्प अधिक श्रेष्ठ फल देता है। हजार रविंद्र पुष्पों से एक शम्मी का पुष्प, हजार शम्मी पुष्पों से एक बेलपत्र और हजार बेलपत्रों से एक वक पुष्प तथा हजार वक पुष्पों से एक न आवृत पुष्प और हजार न आवृत पुष्पों से एक करवीर पुष्प, हजार करवीर पुष्पों से एक श्वेत करवीर पुष्प, हजार श्वेत करवीर पुष्पों से एक पलाश पुष्प, हजार पलाश पुष्पों से एक कुश पुष्प तथा हजार कुश पुष्पों से एक वन माला तथा एक हजार वन मालाओं से एक चंपा का पुष्प और सौ चंपा के पुष्पों से एक अशोक का पुष्प और एक हजार अशोक पुष्पों से एक सेवती का पुष्प, हजार सेवती के पुष्पों से एक एक कुंजक पुष्प, हजार कुंजक पुष्पों से एक मालती का पुष्प और हजार मालती के पुष्प से एक संध्या पुष्प और एक हजार संध्या पुष्पों से एक त्रिसंध्या पुष्प और एक हजार त्रिसंध्या पुष्पों से एक लाल रंग का त्रिसंध्या पुष्प, हजार लाल रंग के त्रिसंध्या पुष्पों से एक श्वेत रंग का त्रिसंध्या पुष्प, हजार श्वेत रंग के त्रिसंध्या पुष्पों से एक कुंद पुष्प और हजार कुंद के पुष्पों से एक जाति पुष्प यानी कि जायफल का पुष्प श्रेष्ठ है। इन समस्त जातियों के पुष्पों की जाति पुष्प उत्तम है। जो हजार जाति पुष्पों की सुंदर माला मुझे अर्पण करता है उसका फल सुनो। वह पुरुष हजार कोटि कल्प वृक्ष पर्यंत तथा असंख्य कोटि वर्ष पर्यंत मेरे समान पराक्रमशाली होकर मेरे पूर्व में वास करता है। मेरे पूजन में जिन जिन वृक्षों के पुष्प उत्तम कहे गए हैं, उन पुष्पों के अभाव में उन वृक्षों के पत्रों और फलों का भी पूजन हो सकता है। इन पत्र पुष्प और फलों का पूजन करता हुआ प्रत्येक पत्र पुष्प फलों से दस स्वर्ण दान के फल का भागी होता है। जो इस मार्गशीर्ष मास में इन विभिन्न जाति के पुष्पों से मेरा पूजन करते हैं, इस उस पूजन से मैं अत्यंत प्रसन्न होता हूँ और उन पूजकों को भक्ति देता हूँ, इसमें कोई संशय नहीं है। हे देवेश, मेरा वह भक्त धन, पुत्र, स्त्री आदि जिस चीज़ की भी इच्छा करता है, इन पुष्पों से प्रसन्न होकर मैं सब कुछ देता हूँ। सातवां अध्याय समाप्त होता है। बोलिए कृष्ण भगवान की जय।